तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो पहली बार Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें ताकि आपको पता चल सके कि कैसे Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट करना है। तो यहाँ पर Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट करने के मैं आपको दो तरीके बता रहा हूँ। यहाँ पर पहला तरीका हो जाता है Zerodha के प्लेटफॉर्म को यूज़ करके न्यू sgb में अप्लाई करने का, और दूसरा तरीका हो जाता है सेकेंडरी मार्केट से बाई करने का। तो यहाँ पर जैसे देखिए, अगर आपके पास Zerodha का डीमेट अकाउंट है तो सिंपली आपको इस लिंक पर जाना है, जैसे Zerodha dot com oblique gold, यहाँ पर आपको जाना है। यहाँ पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर देखिए सिंपली एक इन्वेस्ट नाउ बटन दिखेगा। यहाँ पर इन्वेस्ट नाउ बटन पर क्लिक करना है। इन्वेस्ट नाउ बटन पर क्लिक करने के बाद आप सिंपली अपना यूज़र आईडी पासवर्ड देकर लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप कितने क्वांटिटी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं न्यू sgb में, बस आप अपना क्वांटिटी दे दें। क्वांटिटी देने के बाद आपको अपने अकाउंट में फंड्स ऐड करना पड़ेगा। जैसे अभी के समय में जो sgb न्यू आया है उसका प्राइस चल रहा है five one zero nine rupees और डिस्काउंट लेकर five zero five nine rupees पर ग्राम ऑफ गोल्ड पड़ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप दो ग्राम के गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसको ठीक दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए। दस ग्राम में इन्वेस्ट करना है तो दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पर आपको अपने फंड्स में बैलेंस ऐड कर लेना है, फिर उसके बाद अपना ऑर्डर प्लेस कर देना है Zerodha डॉट कॉम गोल्ड के वेबसाइट पर आकर। ठीक है, तो ये तरीका हो गया न्यू sgb में अप्लाई करने का। अब दूसरा तरीका मैं आपको शो कर रहा हूँ सेकेंडरी मार्केट से बाई करने का। तो यहाँ पर देखिए, आपको सिंपली पहले आना है एन एस ई इंडिया के वेबसाइट पर। यहाँ पर आप यू आर एल देख लीजिए, N S E India market data sovereign gold bond, यहाँ पर आना है आपको। यहाँ पर आने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा। अब जैसे लिंक इनपुट करके आप नहीं आना चाहते तो आप सिंपली एन एस ई इंडिया के वेबसाइट में आइए, मार्केट डेटा में आइए। मार्केट डेटा में आने के बाद इक्विटी एंड एस एम ई मार्केट में आइए। इक्विटी एस एम ई में आने के बाद आपको यहाँ पर डायरेक्टली Sovereign Gold Bond का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो यहाँ पर क्लिक करके अभी तक जितने भी sgb आए हैं उन सब के डिटेल्स आप मार्केट में चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे देखिए, बहुत सिंपल तरीका है इन sgb को बाय करने का। जैसे देखिए यहाँ पर S G B J U L twenty seven लिखा गया है। तो sgb का मतलब हो गया Sovereign Gold Bond, J U L का मतलब हो जाता है जुलाई मंथ में रिडम्पशन होगा, ट्वेंटी सेवन का मतलब हो जाता है टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन में रिडम्पशन किया जाएगा। तो यहाँ पर sgb जुलाई दो हज़ार सत्ताईस का मतलब हो गया ये sgb जो है ये जुलाई मंथ दो हज़ार सत्ताईस में रिडीम किया जाएगा। तो यहाँ पर जैसे देखिए ये sgb अभी ट्रेड हो रहा है और इसका जो करेंट प्राइस है मार्केट में वो चार हज़ार नौ सौ तिरपन रुपये है। यहाँ पर वॉल्यूम देखें तो छः क्वांटिटी में यहाँ पर ट्रेडिंग हुआ है।
तो यहाँ पर आपको सिंपली सबसे पहले वॉल्यूम से सॉर्टिंग कर लेना है। वॉल्यूम से सॉर्टिंग जब आप करेंगे तो आपको पता चलेगा कौन से sgb सबसे ज़्यादा लिक्विड है। सबसे ज़्यादा लिक्विड में इन्वेस्ट करने का फ़ायदा ये होगा कि आप जब चाहे अपने sgb से एग्जिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे देखिए, मार्केट में अभी न्यू sgb का प्राइस डिस्काउंट लेकर five zero five nine rupees पड़ रहा है, लेकिन यहाँ पर सेकेंडरी मार्केट में आपको four seven five five rupees पर भी sgb मिल जा रहे हैं, four eight six nine rupees पर भी sgb मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर आप लॉन्ग टीनर के लिए या फिर आप टिल रिडम्पशन डेट तक इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप लोएस्ट प्राइस वाले sgb को मार्केट से बाई कर सकते हैं। और यदि आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप सबसे ज़्यादा लिक्विड वाले sgb में इन्वेस्ट करें। तो यहाँ पर जैसे देखिए sgb में ट्वेंटी नाइन वन सीरीज़ जो है वो आज के दिन में सबसे ज़्यादा लिक्विड है। यहाँ पर अगर वॉल्यूम ट्रेडेड देखेंगे तो 1505 क्वांटिटी है। इसके अलावा एक जो sgb अगस्त अट्ठाईस वी है, ये सबसे ज़्यादा लिक्विड sgb है अभी तक का मार्केट में। यहाँ पर जो क्वांटिटी है वो 1480 क्वांटिटी है। यहाँ पर देखिए इस sgb का प्राइस भी आपको एक सौ रुपये ज़्यादा मिलेगा कंपेयर टू पहले वाले sgb से। यहाँ पर ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो sgb है सबसे ज़्यादा फेस वैल्यू वाला भी sgb हो जाता है। यहाँ पर फेस वैल्यू ज़्यादा होने से जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो भी ज़्यादा मिलेगा। अब जैसे देखिए यहाँ पर अगर आपको जानना है कि ये सब जो sgb है इनका रिडेम्पशन डेट कब है और यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट कब होने वाला है, तो उसके लिए आप Moneyseth के वेबसाइट पर जा सकते हैं। जैसे देखिए मैं आपको शो कर दे रहा हूँ, Moneyseth डॉट कॉम पर आना है। यहाँ पर आप सिंपली बॉन्ड्स वाले सेगमेंट में आइएगा। बॉन्ड्स वाले सेगमेंट में आने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली Gold Bonds को सिलेक्ट कर लेना। Gold Bonds को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सिर्फ आप अपने sgb का नाम लिखिए, जैसे sgb अगस्त अट्ठाईस वी. तो लिखने के बाद आपके पास ये डिटेल्स हो जाएगा। जैसे देखिए face value five three three four rupees है, नंबर ऑफ यूनिट्स इशूड है sixty three lakhs, I S I N code, N S E में नाम क्या है, बी एस ई में नाम क्या है, ये सारी डिटेल्स पता चल जाएंगे। मैच्योरिटी डेट कब है ये भी पता चल जाएगा, इंटरेस्ट कितना मिलेगा ये भी पता चल जाएगा और इंटरेस्ट कब कब मिलेगा ये भी पता चल जाएगा। तो यहाँ पर अब जैसे देखिए इंटरेस्ट 11 अगस्त और 11 फरवरी को मिल रहा है, तो आपके पास 11 अगस्त के टाइम में sgb होने चाहिए डीमेट अकाउंट में, तभी आप एलिजिबल होगे इंटरेस्ट पाने के लिए। यहाँ पर अगर आप इंटरेस्ट पेमेंट वाले डेट पर sgb अपने अकाउंट में होल्ड नहीं करते तो आपको किसी भी तरीके का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, आप ये बात ध्यान में रखना। आप जैसे बात करते हैं यहाँ पर इन sgb को बाई कैसे करना है मार्केट से, सिंपली अपने स्टॉक ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म में लॉगिन करना है। जैसे यहाँ पर मैं आपको काइट के प्लेटफॉर्म पर लॉगिन करके दिखा रहा हूँ। अभी आपने डिसाइड कर लिया कि आपको sgb अगस्त अट्ठाईस भी बाई करना है, तो आप सिंपली सर्च करिए sgb अगस्त अट्ठाईस वी.
अब जब आप ऐसे सर्च करेंगे तो आपके पास डायरेक्टली एन का sgb शो होने लग जाएगा। तो इसे सिंपली सिलेक्ट करिए और ठीक वैसे ही बाई करिए जैसे आप मार्केट से शेयर्स वगैरह बाई करते हैं। तो यहाँ पर जैसे देखिए आस्क क्वांटिटी, बिड क्वांटिटी सारा डिटेल्स दिया गया है। आप यहाँ पर अपना लिमिट ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं या फिर मार्केट ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं और अपने sgb को बाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो sgb है वो सी एन सी ऑर्डर में ही आप बाई कर सकते हैं, एम आई एस या फिर किसी अदर ऑर्डर में आप बाई नहीं कर सकते। तो यहाँ पर C N C order place करके आप अपने sgb को सेकेंडरी मार्केट से बाई कर सकते हैं कम प्राइस पर compare to new S G B. Sell भी करना बहुत ईजी है। आपके पोर्टफोलियो में जब ये sgb आ जाएंगे तब आप वहाँ पर सिंपल अपना सेल ऑर्डर प्लेस करके इन sgb से निकल भी सकते हैं। तो ये हो जाता है complete details S G B buying का। तो यहाँ पर अगर आपको कोई डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें ताकि आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा मिलती रहे।